राजस्थान में कांग्रेस पार्टी ने भले ही हार का सामना किया हो, लेकिन कांग्रेस पार्टी अब आगामी लोकसभा चुनाव के लिए यहां पर अहम दावे करती हुई देखी जा रही है। कांग्रेस जिस तरह से इंडिया गठबंधन का हिस्सा है और इस गठबंधन का हिस्सा रहते हुए कांग्रेस पार्टी अब अहम फैसले लेती हुई नजर आ रही है। सवाल यहां पर उठ रहे हैं कि लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए कांग्रेस नेता सचिन पायलट को भी जिम्मेदारियों पर जिम्मेदारियां दी जा रही हैं। आखिरकार सचिन पायलट को राजस्थान की सियासत से बाहर करने का अब रास्ता निकाला जा रहा है या फिर सचिन पायलट को ये जिम्मेदारी सौंपकर अब दिलासा दिया जा रहा है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. सवाल यहां पर रहेगा अबरार से कि आखिरकार राजस्थान की इस सियासत को लेकर, कांग्रेस की इन रणनीतियों को लेकर उनका क्या कुछ कहना रहेगा। सचिन पायलट को जिस तरह से विधानसभा चुनाव में आगे नहीं किया गया और सीडब्ल्यूसी का उन्हें हिस्सा बना दिया गया और दूसरी ही तरफ छत्तीसगढ़ का प्रभारी अब उन्हें नियुक्त कर दिया गया है, क्योंकि देखा यह भी गया कि महासचिव के पद पर वह देखे जा सकते हैं या फिर सचिन पायलट को प्रदेश अध्यक्ष या फिर नेता प्रतिपक्ष बनाया जा सकता है। तो राजस्थान की उन सियासी सरगर्मियों से दूर करके पायलट को छत्तीसगढ़ का प्रभारी नियुक्त कर देना, ऐसे में आप कैसे देख रहे हैं? क्या राजस्थान की सियासत से अब उन्हें बाहर ही किया जाएगा?
देखिए, बिल्कुल जो है इससे यही नज़र आता है, क्योंकि साफ तौर पर ये कहा जा रहा है कि राजस्थान में कहीं ना कहीं अशोक गहलोत को फिर से एक बार बड़ी भूमिका जो है दिखाई जा रही है, बड़ी भूमिका में, क्योंकि सचिन पायलट को अगर बाहर कर दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि पार्टी उनको लेकर के कुछ और सोच रही है, यानी कि अलग-अलग राज्यों में उनके चेहरे का इस्तेमाल कर या फिर उनको जिम्मेदारी दे करके कहीं ना कहीं राजस्थान से जो है दूर किया जा रहा है। और जब वो राजस्थान में रहेंगे नहीं रहेंगे तो जाहिर सी बात है कि अशोक गहलोत के लिए पूरा का पूरा मामला खुला हुआ नजर आएगा। और ऐसे में जब चुनाव नज़दीक है 2024 के, ऐसे समय पर अगर सचिन पायलट को बाहर भेजा जा रहा है तो इसके पीछे पार्टी की मंशा बिल्कुल यही है कि अशोक गहलोत के लिए राजस्थान जो है वो फ्री रहे, राजस्थान में नेतृत्व के तौर पर अशोक गहलोत ही आगे बढ़े।
लेकिन यहाँ पर रघु शर्मा ने जो बातें कही थी कि पायलट ही राजस्थान का भविष्य है, तो क्या आने वाले पांच सालों के बाद सचिन पायलट के लिए राजस्थान के लिए यहाँ पर रणनीतियां बनाई जाएंगी कांग्रेस के लिए, सीएम पद के लिए उन्हें तब आगे किया जाएगा?
देखिए, कांग्रेस पार्टी अब आने वाले विधानसभा चुनाव में अगर जीतती है, जिसको अभी भी काफ़ी समय है, तो मुझे लगता है कि उस समय पर हो सकता है कि जो है सचिन पायलट को मौका मिल सकता है, लेकिन तब भी अशोक गहलोत इस पूरे मामले पर कहीं ना कहीं खेमेबंदी ज़रूर करेंगे। रघु शर्मा का बयान बिल्कुल उनके पक्ष में हो सकता है, लेकिन कई नेता ऐसे हैं जो उनके खिलाफ भी हैं।
अब देखना होगा कि आखिरकार सचिन पायलट के लिए क्या कुछ सोच विचार किया जाएगा आने वाले समय में। क्या प्रदेश अध्यक्ष पद जो उन्होंने मांगा था वो प्रदेश अध्यक्ष पद उन्हें मिलेगा? मौजूदा समय में गोविंद सिंह डोटासरा इस पद पर हैं। देखना होगा कि आखिरकार गोविंद सिंह डोटासरा को हटाकर क्या सचिन पायलट की इस पद पर नियुक्ति देखने को मिलेगी या फिर नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन।